दोस्तों, फिल्म इंडस्ट्री में अक्सर लोग मुख्य कलाकारों को ही याद रखते हैं। ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जो किसी साइड एक्टर को याद रखते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल ही नहीं है कि सहायक अभिनेता प्रसिद्धि हासिल नहीं करते। ऐसे कई साइड एक्टर्स हैं जो अपने अभिनय से दर्शकों के दिलों पर राज करने में कामयाब हुए हैं। हालांकि समय के साथ दर्शक उन्हें भूल जाते हैं। इसलिए आपकी यादों को ताज़ा करने के लिए आज हम एक ऐसे ही सहायक अभिनेता के बारे में बात करने वाले हैं जिसने अपने अभिनय से bollywood इंडस्ट्री में काफ़ी लोकप्रियता हासिल किया, लेकिन दुर्भाग्यवश वो इस प्रसिद्धि को अधिक समय तक भोग नहीं सका। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं हिंदी फिल्मों में सहायक अभिनेता के रूप में पॉजिटिव और नेगेटिव किरदार निभाने वाले अभिनेता Shafi Inamdar के बारे में। उन्होंने शुरुआती दौर में काफी संघर्ष किया, लेकिन जब वो थिएटर नाटकों से bollywood इंडस्ट्री में आए तो आते ही उन्हें कुछ हिट फिल्मों में काम करने का मौका मिला। दोस्तों, आज हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर और निजी जीवन से रूबरू करवाएंगे। इसके साथ ही हम आपको उनके जीवन के कुछ तथ्यों के बारे में भी बताएंगे। जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। उनके प्रारंभिक जीवन की बात करें तो उनका जन्म 23 अक्टूबर साल 1945 में महाराष्ट्र के दापोली तालुका के पंगारी गांव में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई सेंट जोसेफ स्कूल से पूरा किया। वहां उन्होंने हाई स्कूल की परीक्षा पास किया। उसके बाद साल उन्नीस में उन्होंने केसी कॉलेज से बीएससी की डिग्री हासिल की। कहा जाता है कि उन्हें स्कूल के दिनों में ही नाटक में काफ़ी दिलचस्पी थी। वो अपने स्कूल के नाटकों में हिस्सा लिया करते थे, जिसमें वो कभी-कभी अभिनय के साथ-साथ निर्देशन का भी काम किया करते थे। धीरे-धीरे उनकी रुचि अभिनय की तरफ में बढ़ती गई। ये सिलसिला जारी रहा। उसके बाद उन्होंने गुजरात रंगमंच व्यक्तित्व प्रवीण जोशी के मार्गदर्शन में थिएटर नाटकों में अभिनय और निर्देशन का काम शुरू किया। साल 1973 से लेकर साल 1978 के बीच उन्होंने करीब 30 से अधिक हिंदी, मराठी, गुजराती और अंग्रेजी भाषा के नाटकों में अभिनय और निर्देशन किया। यहाँ पर अभिनय करते करते उन्होंने फिल्मों की तरफ रुख कर लिया। काफी संघर्षों के बाद उन्हें bollywood में अभिनय करने का मौका मिला। साल 1982 में उन्होंने हिंदी फिल्मों से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की। उन्हें फिल्म विजेता में साइड एक्टर के तौर पर कास्ट किया गया, जिसके निर्देशक थे गोविंद निहलानी और इस फिल्म को शशि कपूर द्वारा निर्मित किया गया था। फिल्म में शशि कपूर अभिनेता के तौर पर भी शामिल थे, जिसमें उन्होंने निहाल सिंह के रूप में अभिनय किया। आपको बता दें कि उन्होंने अपने बेटे कुणाल कपूर को भी फिल्म में कास्ट किया था। फिल्म में मशहूर अभिनेत्री रेखा के साथ सुप्रिया पाठक, मदन जैन, राजा बुंदेला, के के रैना जैसे अन्य कलाकार शामिल थे। सफ़ी ने इस फिल्म में विंग कमांडर परुलकर की भूमिका निभाई। फिल्म के सभी गीत को वसंत देव ने लिखा था। इसके गाने दर्शकों को काफी पसंद आए थे। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। बेहतरीन निर्देशन के लिए गोविंद निहलानी को पुरस्कृत किया गया था। उसके बाद सफ़ी को उसी साल उनकी दूसरी फिल्म प्यार तराना में अभिनय करने का मौका मिला, जबकि साल 1983 में वो दोबारा एक और फिल्म में दिखाई दिए जो गोविंद निहलानी द्वारा निर्देशित किया गया था। फिल्म का शीर्षक था अर्ध सत्य। इस फिल्म में मशहूर अभिनेता ओमपुरी सब इंस्पेक्टर आनंद वेलंकर के रूप में दिखाई दिए। इसके अलावा फिल्म में नसीरुद्दीन शाह, अमरीश पुरी, स्मिता पाटिल जैसे कलाकार शामिल थे। इसमें सफ़ी ने सहायक अभिनेता के रूप में पुलिस इंस्पेक्टर हैदर अली की भूमिका निभाई थी। कहा जाता है कि इस फिल्म के लिए सबसे पहले अभिनेता अमिताभ बच्चन को लीड रोल के लिए चुना गया था, लेकिन बिजी स्केड्यूल के चलते उन्होंने फिल्म में काम करने से मना कर दिया।
इसलिए फिर ओमपुरी को लिया गया। लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इस फिल्म ने कई पुरस्कार जीते, जो कि एक ऐतिहासिक फिल्म बन गई। फिल्म से शफी को एक सहायक अभिनेता के रूप में अच्छी खासी लोकप्रियता मिली। उसके बाद उन्होंने bollywood की अपनी चौथी फिल्म में अभिनय किया, जिसका शीर्षक था आश्रय। और साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने अपनी पांचवी फिल्म में अभिनय किया, जिसका शीर्षक था इंकलाब, जिसे टी रामाराव द्वारा निर्देशित किया गया था। फिल्म एक राजनीतिक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी, जिसमें मुख्य भूमिका में अमिताभ बच्चन और श्रीदेवी जैसे कलाकार दिखाई दिए। फिल्म में कादर खान, शक्ति कपूर, रंजीत, इफ्तिखार और निरूपा रॉय जैसे कई अन्य कलाकारों ने शानदार अभिनय किया, जबकि शफी इसमें इंस्पेक्टर प्रताप की भूमिका में दिखाई दिए। फिल्म के संगीतकार की बात करें तो संगीतकार के तौर पर लक्ष्मीकांत प्यारेलाल थे। फिल्म में कुल पांच गाने थे, जिसे अशोक कुमार द्वारा गाया गया था, जबकि उसमें से दो गाने उन्होंने आशा भोसले के साथ मिलकर गाया था। दोस्तों, Shafi Inamdar अपने शुरुआती दौर में थोड़े बहुत लोकप्रिय हो गए थे, जिसके चलते उन्हें फिल्मों में काम मिलता गया और वो सभी मौकों को एक एक करके लेते गए। उन्होंने कई और फिल्मों में अभिनय किया, जैसे अर्जुन, सागर, जान की बाजी, लव छियासी, अवतार, काला धंधा गोरे लोग, दहलीज, डकैत, खतरों के खिलाड़ी, आखिरी अदालत, गोला बारूद, काला बाजार, सीआईडी, घायल, जुर्म, सैलाब, पाप की कमाई, घर परिवार, हमशक्ल, हस्ती, इंसानियत, टक्कर, निशाना और हाहाकार। फिल्म आज की आवाज में उन्होंने बेहतरीन अभिनय किया था, जिसका निर्माण बी आर चोपड़ा ने किया था। ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी, जिसे रवि चोपड़ा द्वारा निर्देशित किया गया था। फिल्म में राज बब्बर, नाना पाटेकर और स्मिता पाटिल मुख्य भूमिका में नजर आए। शफी ने इसमें इंस्पेक्टर शफी की भूमिका निभाई थी, जिसके लिए उनकी काफी प्रशंसा की गई। फिल्म में शानदार अभिनय के लिए उन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित भी किया गया था। इसके अलावा उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म क्रांतिवीर में शानदार अभिनय का प्रदर्शन किया, जिसमें नाना पाटेकर, डिम्पल कपाड़िया, अतुल अग्निहोत्री और ममता कुलकर्णी मुख्य भूमिका में नजर आए। फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई, जो उस साल की तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इस फिल्म ने तीन स्टार स्क्रीन अवार्ड्स, चार फिल्म फेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता। दोस्तों, फिल्मों में शफी ने किसी भी किरदार से परहेज नहीं किया। उन्हें जो किरदार मिलता गया उसे बस बेहतरीन ढंग से उन्होंने निभाने का प्रयास किया। आज की आवाज़ फिल्म में वो पुलिस वाले बने तो फिल्म आवाम में खलनायक, नजराना, अनोखा रिश्ता और अमृत जैसी कुछ फिल्मों में हीरो के दोस्त के किरदार में दिखाई दिए। उनकी यही खासियत थी कि वो सभी किरदारों में इस कदर फिट हो जाते थे कि ऐसा लगता था कि उनसे बेहतर इस रोल को कोई निभा ही नहीं सकता। साल उन्नीस सौ पचानवे में आई फिल्म हम दोनों को शफी ने निर्देशित करने का काम किया था। उन्होंने मशहूर अभिनेता नाना पाटेकर और ऋषि कपूर को डायरेक्ट किया था। यह फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। हालांकि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औसत कमाई करने में सफल रही। फिल्म के निर्देशक यानी शफी को काफी सराहना मिली। ये उनकी एकमात्र निर्देशित फिल्म थी। दोस्तों, जब वो bollywood फिल्मों के अपने शुरुआती दौर में थे तब उन्होंने टेलीविजन में भी अपनी किस्मत आजमाई थी। bollywood के अलावा वो छोटे पर्दे के ऊपर भी दिखाई दिए थे। साल उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस के दौरान प्रकाशित टीवी सीरियल ये जो है जिंदगी में रंजीत की भूमिका में दिखाई दिए, जिसके चलते वो घर घर में लोकप्रिय हो गए। उसके बाद साल 1986 में ही बहादुर शाह जफर टीवी सीरियल के एक एपिसोड के अंदर दिखाई दिए और फिर मिर्जा गालिब, तेरी भी चुप मेरी भी चुप और शुभकामनाएं में दिखाई दिए। शुभकामनाएं उनका आखिरी टीवी सीरियल था। उनकी आखिरी फिल्म बरसात की रात थी। उनकी पत्नी का नाम भक्ति बर्वे था। वो मराठी, गुजराती, हिंदी थिएटर और टेलीविज़न की एक मशहूर अभिनेत्री थी। लेकिन साल 2001 में एक सड़क दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। उनके एक भी बच्चे नहीं हैं। इसके अलावा शफी के परिवार के बारे में कोई जानकारी नहीं है। हालांकि शफी को कोई पुरस्कार नहीं मिला, लेकिन साल 1996 में आई फिल्म आज की आवाज़ के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए वो नामांकित किए गए थे। दोस्तों, एक सहायक अभिनेता के रूप में उन्होंने अपने अभिनय से फिल्मों में काफ़ी योगदान दिया और फिर चाहे वो नकारात्मक किरदार हो या फिर सकारात्मक, उन्होंने दर्शकों को काफ़ी रोमांचित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। लेकिन कहते हैं कि आप कितने ही अच्छे और मशहूर क्यों ना हो, मौत जैसी आपदा से कभी नहीं लड़ सकते। ठीक उसी प्रकार शफी भी अपनी प्रसिद्धि के दौर में दुर्भाग्यवश इस दुनिया को छोड़कर चले गए। दरअसल 13 मार्च साल 1996 को भारत बनाम श्रीलंका के बीच चल रहे क्रिकेट विश्व कप सेमीफाइनल मैच के दौरान दिल का दौरा पड़ने से 50 वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। उनके मृत्यु के कॉमेडी टीवी सीरियल तेरी भी चुप मेरी भी चुप बंद हो गई। हालांकि भले ही वो लोगों के बीच में नहीं है, लेकिन फिल्मों के जरिए वो अब भी उनके चाहने वालों के करीब हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। अगर आप उनकी अदाकारी और उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसी ही अनसुनी जीवनी जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।